दीपों से जगमगाता त्योहार दिवाली, जहां श्री पूजन के साथ ही रिश्तों को नए रेशम बंधों से बांधने का संदेश दिया जाता है। दिवाली का दिया अभ्यंग स्नान द्वारा आरोग्यम धन संपदा का संदेश देता है, तो वही भाई दूज की मंगल आरती से भाई के प्रगति की कामना बहन करती है।
भाईदूज लाया खुशियों की बहार, भाई बहन का प्यार और थोड़ी तीखी थोड़ी मीठी तकरार। आप सभी को मुबारक हो भाईदूज का ये त्योहार। दोस्तों, भाई बहन का रिश्ता उस इमली की तरह होता है जो थोड़ी मीठी और थोड़ी खट्टी टेस्ट देता है। वैसे तो भाई बहन के झगड़े विश्व में मशहूर है, लेकिन समय यह भी शाश्वती देता है कि बहन के विदाई के समय सबसे ज्यादा भाई ही रोता है। तो क्यों मनाते हैं भाईदूज का त्योहार और क्या है इसकी मान्यता? भाईदूज का त्योहार रक्षाबंधन की तरह बड़ा महत्व रखता है। यह त्योहार भाई और बहनों के अनोखे रिश्ते को मजबूत करता है। इस दिन बहनें अपने भाई के माथे पर तिलक लगाती है, उनकी कलाई पर मौली बांधती है और फिर नारियल देती है। साथ ही बहन भाई के अच्छे स्वास्थ्य, लंबी उम्र और समृद्धि की कामना भी करती है। भाई अपनी बहन को हर बुराई से बचाने का वादा करते हैं। इस त्योहार को देश भर में अलग-अलग नाम से मनाया जाता है। इसे पश्चिम बंगाल में भाई फोटा, महाराष्ट्र में भावबीज, बिहार झारखंड में गोधन कुटाई और दक्षिण भारत में यम द्वितीया के रूप में जाना जाता है। पौराणिक कथाओं की माने तो यम यानी यमराज और उनकी बहन यमुना भगवान सूर्य और छाया के संतान थे। दोनों भाई बहन में बहुत प्यार था। हालांकि यमराज अपने काम में इतने व्यस्त रहते थे कि उनको यमुना के पास जाने का समय ही नहीं मिलता। लंबे समय तक जब यम नहीं मिले तो बहन यमुना नाराज हो गई। एक दिन भाई यमराज अचानक अपनी बहन यमुना से मिलने पहुंच गए। भाई को सामने देख यमुना बेहद खुश हो गई। उस दिन कार्तिक शुक्ल पक्ष की द्वितीया थी। यमुना ने भाई यम का खूब सत्कार किया। उनको विदा के समय एक नारियल भेंट किया। जब यम ने पूछा कि नारियल क्यों, तो यमुना ने कहा कि यह नारियल आपको मेरी याद दिलाता रहेगा। इसके बाद यमुना ने अपने भाई से वचन लिया कि चाहे वे कितने भी व्यस्त क्यों न हो, कार्तिक शुक्ल द्वितीया के दिन यानी भैया दूज को मिलने अवश्य आएंगे। यमराज ने बहन को आश्वासन दिया। माना जाता है कि तभी से भाई दूज के दिन भाई अपनी विवाहित बहन के घर टीका कराने जाते हैं और बहन अपने भाई को नारियल भेंट देती है। तो चलो देखते हैं भाईदूज में क्या है खास और विशेष मुहूर्त, ताकि आप भी उत्तम मुहूर्त में भाईदूज का त्योहार मना सके। इस साल भाईदूज का त्योहार दो दिन यानी 14 और 15 नवंबर 2023 को मनाया जाएगा। पंचांग के अनुसार कार्तिक माह के शुक्ल द्वितीया तिथि की शुरुआत 14 नवंबर 2023 को दोपहर दो बजकर छत्तीस मिनट पर शुरू हो रही है। इसका समापन 15 नवंबर 2023 की दोपहर एक बजकर सैतालीस मिनट पर होगा।
चलो इस दिवाली कुछ खास हो जाए, शिकवों को भुलाकर साथ आ जाए।
टूटे दिलों को जोड़कर साथ मिल जाए, चलो इस दिवाली कुछ खास हो जाए।
आप सभी को बीसीएन न्यूज की ओर से भाई दूज की हार्दिक शुभकामनाएं।